एक जुलाई 2024 से पूरे भारत देश में छह बड़े नियम लागू होने जा रहे हैं, जिनका पता होना सभी देशवासियों के लिए बहुत ज़रूरी है। आपको बता दें कि 1 जुलाई 2024 से जो नियम बदलने जा रहे हैं, वह बैंक, गाड़ी, टैक्स, एलपीजी गैस सिलेंडर तक बदले जाएँगे। अगर किसी भी बैंक में आपका खाता है या फिर आपके पास गाड़ी है या फिर आप टैक्स पे करते हैं या फिर आपके घर में एलपीजी गैस सिलेंडर है तो बने रहेगा हमारे साथ अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। इनसे संबंधित सरकार नियमों में बदलाव करने जा रही है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक एक नियम करके बताएँगे कि किन नियमों से क्या हानि होने वाली है और किन नियमों से क्या लाभ देशवासियों को मिलने वाला है। पूरे भारत देश में यह नियम लागू होने जा रहे हैं, जिनका पता होना सभी देशवासियों के लिए बहुत ज़रूरी है, अन्यथा उन्हें आगे चलकर इन नियमों से भारी नुकसान भी हो सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से तमाम जानकारी देंगे, बने रहेगा हमारे साथ अंत तक वीडियो देखते रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, जुलाई महीना कई महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आ रहा है। जैसे कि हम जानते हैं कि जुलाई का महीना आर्थिक बदलाव से भरा होता है। एक जुलाई से कई नियम बदलने जा रहे हैं, कई नए नियम लागू होने जा रहे हैं, जिसमें आपका इनकम टैक्स रिटर्न, बैंक नियमों में बदलाव और फ्यूल प्राइस में संभावित बदलाव शामिल हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी जुलाई महीने में कई ऐसे नियम बदलने वाले हैं जिनका सीधा असर आम लोगों की जेब पर पड़ने वाला है। इसलिए हम आपसे कहते हैं कि इन नियमों को आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। आप यह सभी नियम तभी जान पाएँगे तब आप शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को देखते हैं। तो बने रहेगा, एक एक नियम करके हम आपको बताएँगे। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, चलते हैं नियम नंबर एक पर। देखिए, अगर आप पेटीएम का यूज करते हैं, नियम नंबर एक है, वह क्या है वह आप यहाँ पर जान लीजिए। दोस्तों, पेटीएम पेमेंट बैंक का इनएक्टिव वॉलेट होगा बंद। देखिए, पेमेंट, पेटीएम पेमेंट बैंक ने बताया है कि वह 20 जुलाई 2024 को उन इनएक्टिव वॉलेट को बंद कर देगा जिसमें पिछले एक साल या उससे ज़्यादा समय से कोई लेन देन नहीं हुआ है। अगर आपके पास भी ऐसा वॉलेट है तो आप उसे ज़रूर एक्टिव करा लें। और इनमें बैलेंस जीरो है। पेटीएम पेमेंट बैंक की वेबसाइट के अनुसार अगर आपके वॉलेट में पिछले एक साल से ज़्यादा समय या फिर कोई लेन देन नहीं हुआ है और बैलेंस भी जीरो है तो दोस्तों आपको बता दें कि 20 जुलाई 2024 तक का आपके पास समय है, इसके बाद आपका वॉलेट बंद कर जाएगा। इससे प्रभावित सभी यूजर्स को सूचित किया जाएगा और उन्हें वॉलेट बंद होने से 30 दिन पहले जानकारी दे दी जाएगी। इसलिए अगर आप अपना वॉलेट बचाना चाहते हैं तो आपके लिए यह नियम बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब चलते हैं नेक्स्ट नियम की ओर, नियम नंबर दो। उससे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपके पास भी ऐसा वॉलेट है तो देर न करें, अपने वॉलेट पेटीएम वॉलेट को अभी चेक करें और दोस्तों अगर वो एक्ट इनएक्टिव है तो उसे ज़रूर तुरंत एक्टिव करा लें। अब चलते हैं नेक्स्ट नियम की ओर, नियम नंबर दो। देखिए पेट्रोल डीजल सहित पेट्रोल डीजल सहित दोस्तों एलपीजी की कीमतों में भी बदलाव होने जा रहा है। एक जुलाई को सरकारी तेल कंपनियों की तरफ से गैस सिलेंडर की नई कीमतें तय की जाएगी। आपको बता दें कि हर महीने की पहली तारीख को सरकार रसोई गैस, होटल एवं रेस्टोरेंट में इस्तेमाल होने वाले गैस सिलेंडर की कीमतों में बदलाव करती है। बीते महीने में दोस्तों 19 किलोग्राम के कमर्शियल एलपीजी गैस सिलेंडरों की कीमतों में उनहत्तर रुपये की कमी की गई थी और इस बार भी उम्मीद की जा रही है कि सरकार कीमतों में कटौती करेगी। दोस्तों आपको यहाँ से कौन सा नियम अच्छा लग रहा है आप हमें ज़रूर बताइएगा। अब दोस्तों बताइए कि चौदह किलो वाले घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतें आठ सौ तीन रुपये प्रति एलपीजी सिलेंडर हुई है, जिसमें वहीं एक जून को भी पेट्रोल डीजल की कीमतों में बदलाव किया जाएगा। ठीक है, सॉरी किया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर एक जुलाई आने वाला है। एक जुलाई को भी सरकार इन नियमों में या फिर आप कह सकते हैं इन प्राइजों में भी बदलाव करने जा रही है। नेक्स्ट नियम आपका टैक्स को लेकर, इनकम टैक्स को लेकर नियम नंबर तीन। देखिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की डेडलाइन सरकार द्वारा दे दी गई है। आयकर विभाग ने 2023-24 वित्तीय वर्ष के लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की अंतिम तारीख 31 जुलाई 2024 तय कर दी है। ऐसे में आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। आखिरी दिन वाले होने वाले दोस्तों हड़बड़ी से बचने के लिए, यानी कि अगर आप आखिरी दिन में या टैक्स रिटर्न करते हैं तो दोस्तों आपको बता दें कि आपसे कोई गलती भी हो सकती है, फॉर्म में भी कोई गलती हो सकती है। तो अगर आप चाहते हैं कि हड़बड़ा ना करें आप, तो दोस्तों आप इस तारीख से पहले ही यह कार्य कर लें। अगर आप इस तारीख तक रिटर्न दाखिल नहीं कर पाते हैं तो भी आप इकतीस दिसंबर 2024 तक दोस्तों बिलेटेड रिटर्न दाखिल कर सकते हैं। नेक्स्ट नियम, नियम नंबर चार।
देखिए, एक जुलाई से गाड़ी खरीदना भी महँगा हो जाएगा। टाटा मोटर्स ने एक जुलाई से अपने कम सीरियल वाहनों की कीमतों में दो प्रतिशत तक की बढ़ोतरी करने का ऐलान कर दिया है। अगर आप भी कोई गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे हैं, मोटर्स की यहाँ पर यानी कि टाटा मोटर्स की कोई गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे हैं, तो उसमें आपको बता दें कि कम सीरियल वाहनों में अब दो प्रतिशत बढ़ोतरी करने का ऐलान कर दिया गया है। दोस्तों, ये बदलाव बढ़ती हुई सामानों की कीमतों को कवर करने के लिए किया जा रहा है। भारत की सबसे बड़ी वाहन बनाने वाली कंपनी टाटा मोटर्स ने इससे पहले मार्च में भी अपने कम सीरियल वाहनों के दामों में दो प्रतिशत की बढ़ोतरी की थी। और दोस्तों, आपको बता दें कि कंपनी का कहना है कि यह बढ़ोतरी सभी तरह से कम सीरियल वाहनों पर लागू होगी, लेकिन अलग-अलग मॉडल और वेरिएंट के हिसाब से थोड़ा बहुत अंतर इसमें आपको देखने को मिल सकता है। थोड़ा बहुत ही अंतर आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों, यह नियम भी पूरा हो चुका है। अब चलते हैं नियम नंबर पाँच। अब दोस्तों देखिए, एक जुलाई से यानी कि जुलाई महीने में पूरे बारह दिन, जी हाँ पूरे बारह दिन जो बैंक है, बैंक बंद रहने वाले हैं। अगर बैंक से संबंधित आपका कोई कार्य है तो आप छुट्टियों को देखकर ही उन कार्यों को निपटाएँ। अगर आप जाते हैं और बैंक की छुट्टी पाई जाती है तो आपका समय वैसे ही व्यर्थ जाएगा। अब दोस्तों देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी बैंक हॉलीडे कैलेंडर में मुसीबत के मुताबिक दोस्तों आपको मुसीबत आ सकती है। यानी कि जो अभी हाल ही में कैलेंडर जारी किया गया है उसके मुताबिक जुलाई महीने में पूरे बारह दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। अगर बैंक से रिलेटेड आपको कोई भी कार्य है तो आप छुट्टी देखकर ही जाइए, अन्यथा आपको दोस्तों परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो जुलाई में बारह दिन बैंक बंद रहेंगे, जिसमें आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर बताया गया है कि गुरुवार, गोविंद जी की जयंती और मुहर्रम जैसे त्योहारों के मौके के चलते अलग-अलग राज्यों में होने वाले त्योहारों की छुट्टियों के अलावा शनिवार और रविवार की साप्ताहिक छुट्टियाँ भी हैं। ऐसे में अगर अगले महीने यानी जुलाई में किसी काम से बैंक जाना है तो आप छुट्टियों की लिस्ट देखकर ही जाएँ। नियम नंबर लास्ट और नेक्स्ट आपका नियम नंबर छः। देखिए, जुलाई में आम बजट पेश होने की उम्मीद है, जिसमें पूरे देश को आस है कि उनके लिए कुछ खास होने वाला है। वित्तीय मंत्री निर्मला सीतारमण जी द्वारा कई बड़े ऐलान किए जाएँगे, जिसमें किसान से लेकर मजदूरों तक, नौकरी पैसे वाले तक लाभ मिलने वाला है, उनके लिए घोषणाएँ होने वाली है। क्योंकि दोस्तों इस बजट में सुनने को आ रहा है कि अब तक यानी कि 10 साल से जो नहीं हुआ है वह इस बजट में ऐलान होने वाला है।
देखिए, मोदी सरकार ने, मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का बजट जुलाई के आखिरी सप्ताह में पेश किए जाने की उम्मीद है। रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय मंत्री निर्मला सीतारमन जी 22 जुलाई को वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए आगामी यूनियन बजट 2024-25 पेश कर सकती है। निर्मला सीतारमन जी ने अब तक दोस्तों वित्तीय मंत्र वित्तीय मंत्री ने वित्त मंत्री के रूप में अपने पाँच साल के कार्यकाल के दौरान छह बजट पेश किए हैं और यह उनका लगातार सातवां बजट पेश होने जा रहा है। यदि आपको कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं और साथ ही आप हमें यह जरूर बताइएगा कि इसमें से आपको कौन सा नियम अच्छा लगा है और किन नियमों से आपको दोस्तों नुकसान हो सकता है, वह आप जान ही चुके होंगे। बस आपसे हमारा यही निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।